हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल स्रिलिटिल ट्यूटर पर तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं व्यदिक मैच का मल्टिप्लिकेशन क्या व्यदिक मैच का मल्टिप्लिकेशन तो देखें, इसमें सबसे पहले आपको मल्टिप्लिकेशन के लिए दिया गया है आपको क्या गएना है? 103 को 105 से मल्टिप्लिकेशन करना है तो आप देखें, इसमें हम 100 को बेसमान के चलेंगे क्यों बेसमान के चलेंगे? वहीं हम किसी को भी बेसमान के चल सकते हैं 100, 300 के ज़्यादा पास है और 105 भी 100 के ज़्यादा पास है इसी दिए तो अब देखिए अब हमको क्या बता लगाना है कि 100, 300 से कितना ज़्यादा है तो 3 ज़्यादा है तो हम दिखेंगे इन्टू करना है तो इन दोनों को इन्टू करने पे जो भी हमारा आंसर आएगा वो डबल डिजित नंबर का होना चाहिए क्यों होना चाहिए वो भी हम देख लेते हैं हम देखिए 100 में डबल जीरो है है ना तो इस लिए होना चाहिए हम 100 को बेस पानके चल रहे हैं क्योंकि 100 की जाधा करीब है और उन्द्रेट में दो जीरो हैं इसलिए ौके तो देखे हमारा आंसर तो आया इसका 15 इसलिए मैं थाथ पास लेकर रहे हूँ क्योंकि यह आंसर है अब फिर उसके बाद चाहे हम इसको इससे प्लस करें चाहे हम इसको इससे प्लस करें आंसर हमारा सेव ही आएगा 108 तो फिर आंसर आगया हमारा 10815 आगया ना हमारा आंसर अब देखिए अब हम दूसरे बारे पर आते हैं तो इसमें भी बेस मान के चलेंगे क्योंकि यह 100 के जादा करीव है तो यह 100 से कितना जादा है 3 जादा है तो हम लिखेंगे प्लास 3 और बनने 200 से कितना जादा है तो 2 जादा है तो हम इसलिए लिखेंगे प्लास 2 तब दिखेंगे अब हम इन दोनों को इन 2 करेंगे तो 3 2s are 6 है ना लेकिन अब क्या हुआ अब जैसके मैंने आपको उसमें बताय था डबल विजित नमबर आना चाहिए यह देखिए हंड्रेट में तो दो जिरो है लेकिन इसमें बन विजित ही नमबर आया तो अब हम क्या करेंगे इसमें जिरो लगा देंगे मैं इसको तो आसा पास लिक देती हूँ हम इसमें जिरो लगा देंगे जब हमारा आंसर जो आता है इन दोनों को लोड़िटर करने से जब हमारा वो कर्क में होदा जब हमारा वो एक डिजित का आता है तब हम क्या करते हैं तब हम उसमें जिरो Successप जाए हम इसको इससे प्लस करें, यसको इससे प्लस करें, आंसर हमारा सेव ही आएगा. तो फिर क्या आएगा हमारा आंसर? 105. तो आंसर आगि हमारा 10,506. है न? अब आगे चलते हैं. अगला बारा हमारा थोड़ा सा अलग है. उसमें क्या करना है अब देखें इसमें भी ये दोनों 100 के ही पास है तादा पास है इसमें भी हम 100 को ही बेसमान कर चलेंगे तो देखें अब हमको इसमें क्या अलग है वो बताती हो मैं आपको देखें इसमें ये अलग है कि ये 100 से कितना कम है अब इसमें माइनस वाला आगया है ना ये कितना कम है तो 2 कम है है ना तो हम लिखेंगे माइनस 2 अब ये 9500 से कितना कम है तो 5 कम है हम लिखेंगे माइनस 5 ओके तब उसी तरह से हम इन दोनों को मल्टिप्लाइ करेंगे तो तो मैं इधर लिखते हूँ क्योंकि आंसर है ये 10 लिख दिया अब अब हम चाहिए इसको इससे माइनस करें इसको इससे माइनस करें आंसर हमारा सेम ही आएगा 93 ओके तो फिर आगया हमारा आंसर 9310 ओके थांक यू मिलते हम ले वीडियो में कुछ ने टोपिक के साथ तब तक लिए बाई बाई